दोस्तो इस वीडियो में हम पुछांगे जीगे का पांच बड़े हिमायदार सवाल जो आपके जीवन बनाने में मदद करेगी और हर बीमारी से लड़ना की आप में ओच हमता बन जाएगी कि आपको कोई बीमारी कभी नहीं छूपाएगा तो चलिए वीडियो को बेगर दोस्तो इसका सही अंसर है शरीर में सुजन हो जाए तब खाना चाहिए धनिया की चट्नी हीव नहीं जलता है फ़ला नवा अगर आपको भ्यांकर से भ्यांकर बीमारी हो रही है बाएपाइड में सुजन तो चट्नी जरूर खाएग थरा सा नमक डाल कर सवाल नमबर दो निम्बू पानी चीनी का सर्वक पीने से क्या फायदा मिलती है हम लोगों को दोस्तों नहीं जाते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अच्छा जनकारी हम ऐसा पाने के लिए दोस्तों कि दोस्तों इसका सब्सक्राइब पीट के हड़ बीमारी नश्ट होती है इसलिए निम्बू पानी चीनी का सेवन जरूर करना चाहिए जो लोग निम्बू पानी चीन का सेवन करते हैं उनको कोई परकार की बीमारी शरीर में उत्वाण नहीं होती है दोस्तों इसलिए ज़र रुपिया सवाल नमबर तीन बाइगन खाने से क्या फाइदा मिलती है हम लोगों को दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आच्छा जनकारी हम ऐसा पाने के लिए दोस्तों कि दोस्तों इसका सवी अंजर पेट ठांधा रहता हैं इसलिए दोस्तों आप Siricer रिकवेस्ट है कि बाइगन का सब भीवना चाहिए चिननी-पाणी-निम्भू का सेवन करना चाहिव इस सब करने से कि आप लोग को सब्सक्राइब कर लिएगा अच्छा जनकारी हमें सापाने के लिए मेरे भाई मेरे दोस्त दोस्तो इसका सब्सक्राइब दो चमच धनिया को उबाल लेना है और सेवन करना है तो आपको जो है परसुता जैसे भ्यांकर भीमारी मिर जाएगी और पेचीस की तो नामों निसान तक मिर जाएगी दोस्तो इसलिए जरूर खाएं सवाल नंबर पांच सिहत बनाने के लिए और कौन ऐसा चीज है कि उसमें तागत ज्यादा मिलती है दोस्तों नहीं जानते हैं ते वीडियो के लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर और तुरंत करें अच्छे दन करें हम ऐसा पाने के लिए दूस्तो इसका सरी अंसर है पनीड आंडा दाल दुग्ध सब चीज खाना चाहिए क्यांकि इस सब चीज खाने से तरफ्तर की बिमारी मिट जाती है और सिहत तागत बनता है इतना कि आप देख करके चौक जाएंगे दूस्तों वीडियो पसंद आई तो लाइक चैनल सब्स